केहने को दर्मनगरी कुरुक्षेतर का सेक्टर 13 शेहर का सबसे पहला सेक्टर है और शेहर के मोजिस लोगों का सेक्टर है सेक्टर 13 शाने सब लगरी के वार्ण नमबर 16 शेक्टर 13 का कम्मूनिटी शेंटर पिछले काफी समय से उचित व्यवस्था और रख रखावना होने के कारण रामभरों से है वर्षों पहले जिस उद्देश्य से इस Community Center की स्थापना की गई थी कि इस Community Center में धार्मिक, समाजिक, परिवारिक, वेवाईक, वेराजनितिक कारिकरम हुआ करेंगे और इस Community Center की स्थापना के बाद नी संदे या ऐसे कारिकरम आयोजित भी किये गए परन्तु अब इस Community Center में कई वर्षों के बाद शायद एका धार्मिक कारिकरम ही आयोजित होता है यानि पहले जैसी रोनक, धार्मिक, समाजिक, वेवाईक वेराजनितिक कारिकरम अब इस Community Center में आयोजित नहीं किये जाते इसके अलावा शायद ही यहाँ आप कोई कारिकरम आयोजित होते है वर्षों में हाल यह है कि इस Community Center में गंदगी और एस्वच्ता का महौल है दुकांदर इसे अपने व्यक्तिकत कारियों के लिए इस्तमाल करने लगे है इन तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि जहां इस Community Center के प्रिवेश द्वार में ही यह जो Red Corporate बिछा हुआ आपको दिखाई दे रहा है यह किसी कारिकरम के लिए नहीं बलगी किसी Tent संचालक द्वारा इसे धोकर सुखाने के लिए बिछाया गया है यानि Community Center की इस जगह का दुकान द्वारा पूरा उप्योग किया जा रहा है वो भी निजिस्वार से इतना ही नहीं इस Community Center के खाली पड़े हिस्से में भी आपको और भी दरिया और टेंट दोकर सुखाने के लिए तंगे और रखे हुए दिखाई देंगे हाल ही में इस जगह पर पिछले कई समय से कोई कारिकरम आवजित नहीं किये जा रहे गंदिकी से भरे नगर प्रिशत के यहां एक नहीं आपको अनेक टिक पर खड़े हुए दिखाई देंगे वाड की पार्षत सवीतागर्ग और पार्षत परदिनिदी स्तीशगर्ग की यदि माने तो उचिद रखर खावना होने के कारण इस कमुनिटी सेंटर में ऐसमाजिक तत्तो भी घूमते हुए दिखाई देते हैं उनका गहना के वाड में सफाई के टेंडर काफी समय से नहीं लगे जिसके कारण वाड में जगय जगय गंदिकी के धेर लगे हैं और सफाई विवस्ता डगमगाई हुई है इस कमोडीटी सेंटर में भी निर्मान धिनकारे जिसका टेंडर भी लगा हुआ है वहे भी लटका हुआ है ऐसे में धर्मनगरी कुरुक्षेतर को अंतराश्तिमान चीत पर स्तापित करने के दावे और शेहर को स्वच और हरा बरा बनाए रखने के दावे हकीकत में खोखली साबित होते नजर आ रहे हैं